नमस्कार, मैं हूं कौशल। आज हम इस वीडियो में कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, साथ में कुछ अपडेट के बारे में बात करेंगे, जैसे grade Card की अपडेट के बारे में, और साथ में कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। जैसा कि आप लोग सभी स्टूडेंट जानते हैं कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है तीन अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, तो आपको किस तरह से एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करना चाहिए ताकि आप एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाएँ, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और साथ में जो स्टूडेंट न्यू है, बिल्कुल भी न्यू है, तो ये भी बात करेंगे कि हॉल टिकट कब जारी किया जाता है एग्ज़ाम से, तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम कुछ अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी स्टूडेंट का अभी तक grade Card updated नहीं हुआ है वो एक बार ज़रूर चेक कर ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 22 जुलाई 2021 तक की grade Card की अपडेट कर दी गई है। तो जो स्टूडेंट अभी तक grade Card नहीं चेक किए हैं वो grade Card ज़रूर चेक कर ले, क्योंकि 20 जुलाई तक अपडेट थी, लेकिन आज 22 जुलाई मतलब आज के दिन तक की अपडेट कर दी गई है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के बारे में। तो देखिए, आपको एग्ज़ाम का किस तरह से प्रिपरेशन करें, किस तरह से पढ़े कि आप एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो उसके लिए जो हमारे अभी तीन साल का मेरे पास जो एक्सपीरियंस है उसके आधार पर हम बता रहे हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, जो भी स्टूडेंट अभी तीन अगस्त से जो एग्ज़ाम होने वाला है और अभी ज़्यादा दिन का समय नहीं है, जो भी है बीस पच्चीस दिन का समय है, उसमें किस तरह से आप पढ़े कि आपका जो है अच्छा मार्क्स स्कोर हो पाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो हम जिस तरह से पढ़ रहे हैं फ़िलहाल हम उस तरह से बता रहे हैं, जो भी तीन साल का एक्सपीरियंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन पेपर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन पेपर है दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का। तो हम लोग किस तरह से करते हैं वो बता रहे हैं। देखिए, पहले हम अगर हमको जुलाई ट्वेंटी वन में एग्ज़ाम देना है तो उससे दो तीन सेमेस्टर पीछे का, जैसे दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी हो गया, जून जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी का जो क्वेश्चन पेपर होगा, तो उसको हम पहले डाउनलोड करते हैं। तो आप भी एक बार जो भी है, जिस सेमेस्टर में भी आपका एग्ज़ाम देना है, दो हज़ार इक्कीस में एग्ज़ाम देना है, तो उसको दो दो से तीन सेमेस्टर पीछे का जो भी क्वेश्चन पेपर है उसको डाउनलोड कीजिए। इसके बाद जब आप डाउनलोड करते हैं तो क्वेश्चन पेपर को ध्यान से एक बार ज़रूर देखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मान लिया जाए कि ये क्वेश्चन नंबर सी को देख लीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और हाँ, एक बात और बताना चाह रहे हैं कि जो क्वेश्चन नंबर वन जो होता है, क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर आप देख सकते हैं, question number one is compulsory, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद कैरी चालीस मार्क्स, अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चन। यहाँ पर बोला जाए कि क्वेश्चन नंबर वन जो है आपको वो कंपल्सरी अटेंड करना है, ये चालीस मार्क्स का होता है। तो आप ज़रूर क्वेश्चन नंबर वन जो होता है ए बी सी डी करके दिया हुआ होता है, वो चालीस मार्क्स का होता है, तो उसको आप ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। इसके बाद आपको तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है, तो आप लोग जानते होंगे। तो चलिए बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं what is the role of main memory in a computer. Computer के अंदर जो है मेन मेमोरी का क्या रोल है। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे रोम से क्वेश्चन पूछा गया है, रैम से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये रैम रोम का जितना भी चैप्टर है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये किस इसके अंदर जितना भी चैप्टर है रैम रोम के बारे में, उसके बारे में आप वहाँ पर जाना है। आपके पास बुक होगा जो इग्नू बुक देती है, इसमें आप जाइए, रैम रोम के बारे में जितना भी है उसको आप पढ़ लीजिए, क्योंकि इस तरह का जो क्वेश्चन है रैम रोम के बारे में ये पूछा जाता है, डिफरेंट भी पूछा जाता है, रैम रोम का डिफरेंस क्या होता है, तो रैम रोम के बारे में पूछा जाता है। तो प्रत्येक क्वेश्चन को आप देखिए कि ये कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर टेकिंग फोटोग्राफ, तो फोटोग्राफ के बारे में क्या है ये सब आप एक बार ज़रूर देखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे कन्वर्ट किया गया है, कन्वर्ट करने के दिए गया है हेक्साडेसिमल, यहाँ पर आप देख सकते हैं हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करने के दिए गया है। इसके बाद देख सकते हैं बाइनरी टू हेक्साडेसिमल और हेक्साडेसिमल टू बाइनरी। तो जो भी आपका सब्जेक्ट है आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कीजिए। इसके बाद क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के बाद उसको आप देखिए कि ये किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है। आप उस चैप्टर को तीन चार क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये कहाँ से क्वेश्चन इग्नू की ओर से आती है। तो वहाँ से आप उन सभी चैप्टर को पढ़ ले, आप उस उतना पता चल जाएगा आपको तो कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप उस सभी चैप्टर को पढ़ ले, इसके बाद आपका जो है मार्क्स अच्छा स्कोर हो पाएगा, क्योंकि हम लोग इसी तरह का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन पेपर को ही देखते हैं कि ये कौन सा चैप्टर में दिया गया है, उस बुक को खोलते हैं और उस बुक में से जितने भी है उन सभी को पढ़ लेते हैं। जो भी आपका टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक को मिलाते हैं और पढ़ लेते हैं। तो इस तरह से हम एग्जाम का प्रिपरेशन करता है। तो ज़्यादा मार्क्स तो नहीं, लगभग पचास पचपन साठ मार्क्स आ जाता है। तो आप भी ला सकते हैं साठ मार्क्स तक। तो जो एक्सपीरियंस था हमने बताया। अब हम बात कर लेते हैं कि जो स्टूडेंट बिल्कुल भी नए हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसकी हॉल टिकट के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए हॉल टिकट आपका जो है जिस दिन से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, अगर तीन अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है तो उससे एक सप्ताह पहले आपका जो है हॉल टिकट जारी किया जाता है। आप बिल्कुल भी ध्यान रखें, उससे पहले एक सप्ताह पहले ही आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने से एक सप्ताह पहले आपका जो है हॉल टिकट जारी किया जाता है। देखिए हॉल टिकट इस तरह से होता है, यहाँ पर आपका इनरोलमेंट नंबर रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनरोलमेंट नंबर को हमने छुपा दिया है। इस तरह से आपका रहेगा, जो भी आप एग्ज़ाम सेंटर दिए होंगे वो इस तरह से रहेगा। इसके बाद आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो भी जिस दिन का भी एग्ज़ाम होगा यहाँ पर आप एग्ज़ाम डेट रहेगा और यहाँ पर कोर्स कोड रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टूडेंट को जो भी बिल्कुल न्यू स्टूडेंट है। इसके बाद बात कर लेते हैं री रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट री रजिस्ट्रेशन जुलाई 21 सेशन के लिए अभी तक नहीं किए हैं वो री रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर ले, क्योंकि एग्ज़ाम का बाद जो है आपका री रजिस्ट्रेशन का डेट नहीं बढ़ता है। तो 31 जुलाई तक री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है, आप री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही।